अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए आज एक बहुत अमेजिंग, बहुत डिलीशियस rasmalai की recipe, जो कि है बहुत मज़ेदार, वो भी बहुत इंस्टेंट बनने वाली। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसके लिए ले लेंगे एक लीटर काउ मिल्क, मतलब गाय का दूध। अगर गाय के दूध से आप rasmalai के लिए स्पॉन्ज बनाएंगे तो उसकी जो स्पॉन्ज होता है वो काफ़ी ज़्यादा स्पॉन्जी होता है और इसको खाने में बड़ा मज़ेदार लगता है। तो मैंने इसको उबाल ले लेना है। उसके अंदर मैंने डालना है थोड़ा थोड़ा करके लेमन जूस। आप अगर घर का लेमन जूस ले रहे हैं तो उसमें से पल्प और उसके जो बीज होते हैं वो निकाल दें। अब मैंने थोड़ा थोड़ा डाल करके इसको फाड़ लेना है और इसका एक छेना प्रिपेयर कर लेना है। आपने क्रीम मिल्क लेना है तो आप वो भी ले सकते हैं, लेकिन उससे जो हमारे रसगुल्ले होते हैं वो थोड़े स्पॉन्जी कम बनते हैं। तो अब मैंने एक क्लॉथ ले लेना है। यहाँ पे मैंने अच्छे तरीके से उसके अंदर सारा छेना डालना है और उसके पानी को डिस्कार्ड कर देना है। अब मैं यहाँ पे डालूँगी नॉर्मल ठंडा पानी, ताकि हमारा जो छेना है उसमें से जो लेमन का खट्टापन है वो निकल जाए। और अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा और वाटर डालूँगी और अच्छे तरीके से इसके अंदर का जो हमारा खट्टापन है वो निकाल दूँगी। बस अब हमने इसको इसको टाई कर देना है एक क्लॉथ से और बस अच्छे तरीके से मैं इसको पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए टांग दूँगी और इसका सारा जो पानी है वो निकलने दूँगी। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ डेढ़ लीटर मिल्क। ये मेरा फुल फैट मिल्क है, यहाँ पे मैंने काउ मिल्क नहीं लिया है। अब अच्छे तरीके से मैं इसको बॉईल कर लूँगी और आपने यहाँ पे फुल फैट मिल्क लेना है ताकि हमारी जो रबड़ी है वो बहुत ज़्यादा क्रीमी बने। इसको अच्छे तरीके से उबाल लेंगे। अब जो दूध है वो उबल चुका है। अब मैं इसके अंदर जो हमने इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं वो मैं ऐड करूँगी। तो जैसे कि मैं ऐड करूँगी यहाँ पे बादाम, मैंने क्रश करा हुआ बादाम लेना है टू टेबल स्पून। आप अपने पसंद से कोई भी नट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने पिस्ता ऐड नहीं किया, आप अगर चाहें तो इसमें पिस्ता ऐड कर सकते हैं। मैंने इसके अंदर डाला है टू टेबल स्पून काजू और वो भी क्रश करे हुए। अब मैं इसके अंदर डालूँगी हाफ टेबल स्पून डालूँगी इलायची पाउडर और अच्छे तरीके से अपनी जो मलाई है उसको मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसके अंदर डालूँगी चीनी, जो कि आपने अपने टेस्ट के मुताबिक लेनी है। मैंने यहाँ पे डाली है वन फोर्थ कप इसके अंदर शुगर, क्योंकि मैं जो शुगर है उसके अंदर मेरे जो स्पॉन्ज रसगुल्ले हैं वो भी हमारे शुगर सिरप में ही बॉईल होंगे, तो आपने मीठा जो है वो अपने देख करके डालना है। यहाँ पे हमने केसर की बजाय डाला है अपना येलो फूड कलर को मैंने थोड़ा सा पानी में डाइल्यूट कर लिया था, वो डाला है। आप अगर केसर डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन जो मार्केट में बनती है उसके अंदर केसर नहीं पड़ता, उसके अंदर कलर ही पड़ता है। अब जो मेरा छेना है वो मैं उस में निकाल लूँगी और अच्छे तरीके से हमने हथेली की मदद से उसको अच्छे तरीके से मसलना है। एंड इसके अंदर मैं डालूँगी वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर से क्या होता है, इसकी जो बाइंडिंग है वो बहुत अच्छे तरीके से हो जाती है। तो अब मैंने अच्छे तरीके से इसको मिक्स करना है और हथेली की मदद से हमने इसको कम से कम दस मिनट लगातार हमने इसको मसलना है, जब तक ये डो अच्छे तरीके से आपस में मिल ना जाए।
अब हम इसी तरीके से मसलते रहेंगे और सारा सारा जो हमारा डो है वो इकट्ठा कर लेंगे और उसमें छोटी सी एक बॉल लेंगे। उसको हमने इस तरीके से अपनी हथेली पे घुमाना है और आप अपने हिसाब से कोई भी शेप मैनेज कर सकते हो। मैंने यहाँ पे पैटी का शेप लिया है। अब अच्छे तरीके से मैं इसको गोल घुमाऊँगी और थोड़ा सा प्रेस कर दूँगी नीचे। आप इस तरीके से बॉल्स भी बना सकते हो, वो भी बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन मुझे इस तरीके से rasmalai पसंद है। तो आप इस तरीके से बना करके सारी rasmalai को मैं तैयार कर लूँगी। अब हमने, आप चाहें तो थोड़ी सी ऐसे बना लें, थोड़ी सी गोल बना लें। अब मैंने सारी rasmalai को इस तरीके से बना करके रेडी कर लेना है। मैं एक पॉट लूँगी, उसके अंदर मैं डालूँगी अपना दो ग्लास पानी और पानी के अंदर डालूँगी मैं एक कटोरी चीनी। और चीनी को डालने के बाद हम अच्छे तरीके से इसको पकाएंगे। हमने एक उबाल आने देना है, इसके अंदर अच्छे तरीके से बॉयल हो जाए। और चीनी जो है वो आप इसमें आए कटोरी ही डालें, क्योंकि जो अच्छे तरीके से पकेगा वो शुगर सिरप में ही पकती है। rasmalai की रबड़ी है वो बन करके रेडी हो चुकी है। मैं इसको ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख दूँगी। और अब जो मेरे जो पानी है उसके अंदर बॉईल आ चुका है। बस मैं इसके अंदर सारी जो हमारी rasmalai की जो बॉल्स हैं वो मैं सारी की सारी इसके अंदर ऐड कर दूँगी और इसको हाई फ्लेम पे मैंने पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए बॉईल करना है। हमने इसको चेक करा है खोल करके थोड़ी थोड़ी देर पे और हमने इसको फुल फ्लेम पे पकाना है। आपने कहीं पे भी इसकी फ्लेम को धीमा या फिर मीडियम नहीं करना है। इसको हमने हाई फ्लेम पे ही पकाना है, वरना ये टूट जाएगी। तो आपने इस बात का ध्यान रखना है। बस मेरी जो rasmalai है वो पंद्रह मिनट या बीस मिनट पक चुकी है और अब मैं इसको ठंडा करने के लिए एक ट्रे में इसके शुगर सिरप को फैलाऊंगी और इसके अंदर ही अपनी जो rasmalai है उसको डाल करके ठंडा होने दूंगी। हमने सारी rasmalai को इसमें जो फैला लेना है और इसको ठंडा होने देना। आप देख सकते हैं कितनी बड़ी बड़ी, कितनी स्पॉन्जी बनी है, कितनी अच्छी लग रही है दिखने में, बिल्कुल मार्केट जैसी। तो बस ये ठंडी हो चुकी है, क्योंकि मैंने इसको दस पंद्रह मिनट ऐसे ही छोड़ दिया था। अब ये अच्छे तरीके से ठंडी हो गई है तो मैं इसको हल्का सा स्क्वीज़ करूँगी। आपने ज़्यादा प्रेशर से स्क्वीज़ नहीं करना है, वरना ये जो शेप है इसका वो काफ़ी ज़्यादा पतला हो जाएगा। तो अब मैं इसको एक ट्रे में सैम्बल कर लूँगी। आप जिस भी चाहे चीज़ में उसमें कर सकते हैं। अब मैं इस पर डालूँगी अपनी ठंडी ठंडी रबड़ी। ये बिल्कुल मार्केट जैसी लगेगी, आपको पता ही नहीं चलेगा। अगर आप किसी गेस्ट के लिए बनाएंगे तो वो पता ही नहीं लगेगा कि आपने बनाई है या फिर आप मार्केट से लाए हैं। तो बस अब मैं इस पर सारी जो रबड़ी है वो डालूंगी। आप लोग देख सकते हैं कितनी क्रीमी और रिच बनी है हमारी जो इसकी मलाई है, और कलर भी कितना खूबसूरत आया है। बस अब हम सारी जो rasmalai है उसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे और इसको डिश आउट करेंगे। मैंने एक घंटे तक इसको ठंडा करा है फ्रीजर में और ये एकदम ठंडी ठंडी मज़ेदार rasmalai बिल्कुल मार्केट स्टाइल बन करके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं मिलेगी कि आप इतनी महँगी rasmalai बाज़ार से कैसे लाएँ। घर में बना सकते हैं बहुत ईजी सामान के साथ, बड़ी मज़ेदार तरीके से। मैं आपको लोगों को तोड़ के दिखा सकती हूँ कितनी स्पॉन्जी, कितनी सॉफ्ट है rasmalai. एक बार आपने ज़रूर ट्राई करना है इस recipe को और मुझे फीडबैक दें कि आप लोगों को मेरे rasmalai की recipe कैसी लगी, पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलती हूँ नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए हाफिज़ एंड टेक केयर।